Hello friends, welcome back to my channel. तो आप सब कैसे हो? आई होप आप सब बढ़िया होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो है ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर की और आप सबको मैरी क्रिसमस। और क्रिसमस वाले दिन हमने कैसे सेलिब्रेट किया, हमने कुछ ज़्यादा सेलिब्रेट नहीं किया, बस एक छोटा सा केक बनाया है। और जो क्रिसमस ट्री होता है वो हमारे पास ओरिजिनल है, तो हमने उसी को डेकोरेट करने की सोच। चलिए सबसे पहले शुगर सिरप बना लेते हैं। इसके लिए हमने थोड़ी सी चीनी ली है और उसमें पानी डालकर उसको गर्म कर लिया है। बस थोड़ा गर्म ही करना है और कुछ नहीं करना है, तो सिरप हमारा बन जाएगा। जो केक है मैं बनाऊंगी Oreo biscuit से, और जो Oreo biscuit है वो मैंने टेन रुपीज़ वाले सिक्स पैकेट लिए हैं और इनको मैं निकाल लूँगी एक बाउल के अंदर। मैंने chocolate फ्लेवर वाले लिए हैं, आप चाहो तो जिसके अंदर वाइट क्रीम होती है वो भी ले सकते हो, और आप और भी कोई chocolate वाले बिस्किट ले सकते हो जिसमें क्रीम हो अंदर, तो वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो इसी तरह से मैं सारे जो बिस्किट हैं वो निकाल लूँगी। इन बिस्किट के अंदर से मैंने दो बिस्किट निकाल लिए थे, उसका मैं बाद में यूज़ करूँगी और बाकी सारे बिस्किट का मैं पाउडर बना लूँगी। जब पाउडर बन जाए तो इसके अंदर डाल देंगे हम गर्म दूध। ज़्यादा गर्म नहीं, थोड़ा सा ही गर्म दूध डालेंगे और दूध हम अपने हिसाब से डालेंगे, ज़्यादा पतला बैटर नहीं करना है। जैसे मैं बनाऊंगी थोड़ा सा उतना ही बैटर बनाना है। और इसके बाद इसको हम दोनों को मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। तो देखिए इस तरह का ये होना चाहिए। इसके बाद इसमें डाल देंगे थोड़ी सी इनो। इनो डालने के बाद भी इसको थोड़ा सा मिक्सी में चला लेंगे। उसके बाद जिस भी मोल्ड में आपने केक बनाना है उसे ग्रीस कर लेंगे। तो मैंने देसी घी से ग्रीस किया है, आप चाहो तो बटर से भी कर सकते हो और बटर पेपर भी रख सकते हो। तो मैं बटर पेपर की जगह इस पर लगा रही हूँ थोड़ा सा मैदा, यानी कि मैदा छिड़क दूँगी घी लगाकर। और उसके बाद जो बैटर बनाया है वो इसके अंदर हम मोल्ड के अंदर डाल देंगे। मोल्ड में बैटर डालने के बाद इसको थोड़ा टैप करेंगे जिससे कि इसमें बबल्स ना आए। कुकर को हम पहले से ही गर्म होने के लिए रख देंगे क्योंकि केक मैं इसी कुकर में बनाऊंगी। और जो कुकर है मेरा दस लीटर का है, तो जो ये मोल्ड है ये उसी के साथ है। तो इसको इस तरह से हम डालकर इस कुकर के अंदर रख देंगे। कुकर हमारा गर्म हो चुका है और इसी तरह से हम बिना कुकर की सीटी लगाए हुए इसको कुकर को बंद कर देंगे और थोड़ी देर इसको पकने देंगे। तो थोड़ा अंदाजे से हम खोल के बीच में देख सकते हैं। उसके बाद मैंने डेयरी मिल्क chocolate ली थी और डेयरी मिल्क chocolate को हम मेल्ट कर लेंगे। सबसे पहले एक बाउल में पानी लिया है और दूसरा बाउल लिया है, उसके अंदर मैंने जो chocolate है वो डाल दी है और उसको मेल्ट होने के लिए आ, मैंने इसमें डाल दिया है। उसके बाद थोड़ा सा मेल्ट हुआ, मैंने इसके अंदर डाल दिया थोड़ा सा दूध, जिससे कि ये थोड़ा और क्रीमी या पतला हो जाए। तो इसी तरह से मैं इसको बिल्कुल ही जो है मेल्ट कर लूँगी। इसके अंदर बिल्कुल भी जो chocolate है वो रहनी नहीं चाहिए, वो बिल्कुल पतली हो जानी चाहिए। तो इस तरह से मैं इसको बना लूँगी।
तो कुछ इस तरह से ये chocolate होनी चाहिए और इसको थोड़ी देर ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। और उसके बाद हम कुकर खोल के देख लेंगे। मैंने बीच में एक बार कुकर खोल के इसको चेक करके देखा था। तो चेक कैसे करेंगे, एक चाकू लेंगे और चाकू को केक के बीच में डालेंगे। अगर चाकू जो है साफ़ आएगा तो इसका मतलब ये केक रेडी है। अगर नहीं आया मतलब उस पर केक चिपका हुआ तो इसका मतलब अभी थोड़ा टाइम लगेगा। तो इसने मोल्ड से जो है केक ने साइड्स छोड़ दी हैं, इसका मतलब ये केक बनकर रेडी हो चुका है। तो इसको हम इस तरह से निकाल लेंगे उल्टा करके। तो ये केक बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना है और देखिए कितना स्पॉन्जी बना है। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना है, बिल्कुल परफेक्ट जैसे बनना चाहिए वैसे ही बना है। इसके बाद जो मैंने शुगर सिरप बनाया था वो इसके ऊपर डाल देंगे। शुगर सिरप डालने से ये मीठा भी हो जाएगा और केक थोड़ा सॉफ्ट भी हो जाएगा। जिस chocolate को हमने मेल्ट किया था वो केक के ऊपर स्प्रेड कर देंगे। आपको ध्यान रखना होगा कि केक गर्म नहीं होना चाहिए, ना ही जो chocolate हमने मेल्ट की है वो भी गर्म नहीं होनी चाहिए। मेरी थोड़ी सी गर्म थी आ, तो कोई बात नहीं, आ, अगर गर्म ना हो, थोड़ी सी ठंडी हो जाए तो ये बहुत अच्छी तरह से स्प्रेड हो जाती है। तो मैंने chocolate थोड़ी सी रखी थी, उसको मैंने क्रश कर लिया था। क्रश करने के बाद मैंने इस तरह से केक के ऊपर लगा दी है। तो इसके ऊपर थोड़ा सा सजाने के लिए मैंने थोड़ी सी जैम्स लगा दी हैं और दो बिस्किट रख दिए हैं और साथ में ही ये क्रंची से हैं कुछ, तो ये रख दिए थे हमने। तो ये केक मेरा बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा था। तो आप भी इसी तरह से और भी डेकोरेशन कर सकते हो। तो आ, मैंने कुछ इस तरह से केक बनाया है। तो चलिए ट्री को सजा देते हैं। तो ट्री को सजाने के लिए मैंने थोड़ा सा ये सामान लिया है और जो मेरा ट्री था उसको ऊपर मैंने थोड़ी सी लाइट लगा दी थी। तो ये मेरी बेटी डेकोरेट कर रही है, तो कुछ इस तरह से इसने डेकोरेट किया है। तो जो भी सामान था सारा हमने इसके ऊपर लगा दिए और कुछ सामान मैं ख़रीद के लाई थी, कुछ मैंने बनाया था। जैसे ये बॉक्स हैं, ये मैंने बनाए थे खुद ही और जो ये छोटे छोटे चीज़ें डेकोरेट करने की थी वो ख़रीद के लेकर आए थे। ज़्यादा टाइम नहीं था, जितना भी हमने डेकोरेट किया बहुत ही अच्छा लग रहा था। हमें तो बहुत अच्छा लगा। आप भी बताइए कमेंट बॉक्स पे लिख के कि आपको मेरा ये ट्री कैसा लग रहा है। तो चलिए इसके बाद मैं लाइट ऑफ़ करके भी दिखाऊंगी कि ये कैसा लग रहा है। तो मैं लाइट ऑफ़ कर दूंगी और ये कुछ इस तरह से लग रहा था। ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा था, हमें तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा था। मैंने अपने बच्चों के बर्थडे के टाइम पे भी केक बनाए थे, तो वो केक की जो पिक है वो मैं आपको शेयर करूंगी और आप बताना ज़रूर कि मैंने कैसे बनाए थे और आपको कैसे लगे मतलब। और जो ये केक है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था और स्पॉन्जी बना था। तो आप भी इसी तरह से ट्राई कर सकते हो, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इस केक के लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। और अगर आपको केक की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, जब तक के लिए बाय बाय।